Hello and welcome to the channel online अधिकारी। मेरा नाम Saurabh yadav और यहाँ पर हम लोग सी सेट पढ़ रहे हैं। सी सेट के अंतर्गत math और REASONING को पढ़ रहे हैं। अगर आपने संप्रेषण अभी तक नहीं पढ़ा है तो जाकर देख लीजिए, चार लेक्चर पड़े हुए हैं संप्रेषण के और एक लेक्चर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन वाला भी हो चुका है संप्रेषण का। वीडियोस में वो लेक्चर पड़ा होगा, संभवतः जल्दी ही हम उसको इसी Playlist में डाल देंगे। और बाकी ये सब लेक्चर उसी Playlist में चले जा रहे हैं। जो लोग रेगुलर देख रहे हैं उनको बहुत फ़ायदा होने वाला है। मान लीजिए math REASONING के 30, 35 या 40 क्वेश्चन, अगर 40 क्वेश्चन math REASONING के आते हैं, आप 15 से 20 भी कर ले जाते हो, 15 भी कर ले जाते हो, 12 भी कर ले जाते हो, तब भी बहुत हो जाएगा। हिंदी के 15 क्वेश्चन रहेंगे, 15 में एक तो पैराग्राफ वाला होगा, 4 से 5 क्वेश्चन उसमें होते हैं। हिंदी में कम से कम लोग 15 में से 9 वगैरह तो मार देते हैं, तो 15 9 कितना हो जाएगा, तो नौ दो ग्यारह इक्कीस हो गया। आपको 12 क्वेश्चन और चाहिए। इंग्लिश में 15 क्वेश्चन होता है, आप 5 मान लीजिए, 5 वहाँ मान लीजिए। और संप्रेषण में आप लोग 6-7 कर ले गए, पच्चीस पच्चीस बीस क्वेश्चन में संप्रेषण छः सात कर लेगा तो आप पास हो जाओगे ऐसे। इसलिए सभी सेक्शन को थोड़ा-थोड़ा समय दीजिए, ऐसा ना हो कि math REASONING एकदम छोड़ के जा रहे हैं। ओके, तो ज़्यादा जोश में रहने की आवश्यकता नहीं है कि हमें संप्रेषण बहुत अच्छे से आता है हम कर लेते हैं, हमें math बहुत अच्छे से आती है हम कर लेते हैं, हमें REASONING बहुत अच्छे से आती है, हम हिंदी करना ही नहीं चाहते, हमको इंग्लिश आती ही नहीं। तो ये सब चीज़ें जो हैं एक किनारे रखिए, ठीक है। और बहुत से ये ज़मीनी हकीकत ये है कि लोग संप्रेषण में बहुत लोग फेल हुए हैं। हमने खुद कई लोगों का पेपर देखा है जो पास हो गए थे जीएस में पिछली बार, वो लोग संप्रेषण वगैरह इन सब में उनका क्वेश्चन गलत हो गया, सी सेट में फेल हो गए। इसलिए जिसको पढ़ना वो रेगुलर देखता रहे और 10 तारीख तक तो हम रेगुलर लेक्चर ऐसे ही लाते रहेंगे। और जल्दी ही हम, हमारा प्रयास है कि संप्रेषण के सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन जो हैं 2016 से 2020 तक का एक लेक्चर आपको दे दें, 2016 से 2020 संप्रेषण कंप्लीट हो जाए। बाकी ये REASONING का 2020 के ये क्वेश्चन है, REASONING math के क्वेश्चन 2020 पीसीएस के, ठीक है। तो चलिए देखते हैं। बाकी आप लोग Saurabh Official Telegram channel को ज्वाइन कर लीजिए, रेगुलर क्विज में पार्टिसिपेट करिए, रेगुलर क्विज में पार्टिसिपेट करिए, रेगुलर Current Affairs के या फिर अभी हमने इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड क्विज हुए हैं। और कम से कम आप लोग 60 से 70 दिन पीछे धीरे धीरे एक एक दिन करते करते 60 से 70 दिन तक का क्विज करिए। कुछ अच्छी चीज़ें वहाँ मिलें तो उसको कहीं एक कॉपी पर नोट कर लीजिए। क्विज बहुत छांट के बनाए जाते हैं, ऐसे क्विज बनाए जाते हैं कि लोग कर ना पाएँ, तो इसलिए टफ क्वेश्चन रखे जाते हैं, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित निम्नलिखित श्रृंखला को सही विकल्प द्वारा पूर्ण कीजिए। निम्नलिखित श्रृंखला क्या दी गई है? अब देखिए ऐसे क्वेश्चन हमेशा रहते हैं। श्रृंखला दी गई कि 3 2 6 8 18 40। आप सबसे पहले दिमाग में आता है कि इसको दूसरे वाले को देखते हैं, है ना। सबसे पहले सोचते हैं कि दूसरे वाला कैसे आ रहा है, फिर उसके बाद ये देख रहे हैं ज़्यादा हो गया। दो तरीके इसमें हैं। एक तरीका ये है कि पहले दूसरे वाले को देखते हैं, जैसे यहाँ पर तीन दुना के छः होता और तीन तरीका यहाँ नौ होता तो हो जाता, लेकिन यहाँ पर अलग टाइप का है, तीसरे पे पहुँचना होगा। ये देखिए तीन दुना के छः गुणे दो करिए छः, और छः तरीका अट्ठारह, यहाँ गुणे तीन करिए, एक एक बढ़ता जाएगा, और अट्ठारह चौके अट्ठारह चौके बहत्तर, यही हुआ ना। और वैसे ये दो चौके आठ, आठ आठ पच्चीस चालीस, यानी ये पाँच हो गया, चार चार का गुणा किए हैं दो में, दो चौके आठ और आठ में पाँच का एक बढ़ाते गए हैं यहाँ भी, आठ पच्चीस चालीस और फिर आगे वाला जो आएगा चालीस गुणे छः, छः चौके चौबीस, दो सौ चालीस आएगा इधर, इधर वाला नीचे वाला दो, दो का गुणा किए हैं, फिर एक बढ़ा के तीन कर दिए हैं, यानी छः त्रिका अट्ठारह, अट्ठारह चौके बहत्तर, ये नीचे वाला बढ़ता गया, ऊपर वाला ऐसे बढ़ा, नीचे वाला ऐसे बढ़ा, तो कुछ नहीं है। देखिए बहत्तर ही आंसर भी है, सेवेंटी टू आंसर ही है, कुछ नहीं करना है। तीन दूनी के छः, छः त्रिक अट्ठारह, अट्ठारह चौके बहत्तर, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन, यहाँ पर चार, ऐसे बढ़ गया। ओके, वैसे ही दोनों मिलना चाहिए ना, तो दो चौके आठ, फिर एक बढ़ा देंगे तो पाँच का गुणा करेंगे, आठ पच्चीस चालीस, फिर एक बढ़ा देंगे तो छः गुणा करेंगे, छः चौके चालीस गुणे छः यानी छः चौके चौबीस, दो सौ चालीस। ओके, ऐसे ही है, तो यही बहत्तर आंसर हो जाएगा। कुछ नहीं करना, देख के लोग डर जाते हैं, डरने के बाद करते ही नहीं। हमने ये भी ऐसे भी लोगों को देखा है कि खाली क्वेश्चन देख के वो लोग डर जाते हैं। ऐसे ऐसे लोग हैं कि अभी हम एक क्वेश्चन दिखाएंगे आपको कि उसको भी देख के डर जाते हैं, है ना। तो इधर देखिए अगला क्वेश्चन है, इसके पहले और क्वेश्चन होंगे। हाँ ये रहा क्वेश्चन, हाँ और भी क्वेश्चन इधर थे, चलिए पहले इसको देख लेते हैं। ये क्वेश्चन है, निम्नलिखित कूट संकेतों में से सही विकल्प द्वारा अनुक्रम को पूर्ण कीजिए। निम्नलिखित कूट संकेतों में से सही विकल्प द्वारा अनुक्रम को पूर्ण कीजिए। ये देखिए ई जे आई के लिखा है, फिर ए लिखा है, फिर ऐसे करके आगे है, तो थोड़ा सा दिमाग लगाना। देखिए ई के बाद आता है एफ यानी प्लस वन, ओके, जी के बाद आता है H, G A B C D E F G H के बाद आई, फिर जे के एल, ऐसे ना। तो जी के बाद जब हम जी के बाद एक और बढ़ा देंगे, प्लस टू कर देंगे तो एच आई होता है, ठीक है, ओके। आई के बाद देखिए J K L plus three, J K L, okay. K के बाद L M N O plus four, क्या किए हैं, कुछ नहीं किए, कुछ नहीं किए। देखिए ई के बाद आता है एफ यानी प्लस एक आगे बढ़ गए, जी के बाद प्लस टू हो गया, जी के बाद एच आई और आई के बाद प्लस थ्री कर देंगे, आई के बाद प्लस थ्री करेंगे तो आई जे के एल और के के बाद प्लस फोर कर दिए, ओके। वैसे ही इसमें आगे पूछ रहा कि आगे क्या होगा, इसमें देखिए सेम ऐसे ही लगेगा, क्या एफ के बाद, एफ के बाद जी, ई एफ जी, एच के बाद आई, फिर उसके बाद जे, है ना, जे जी जे, यहीं पे आपको पता चल गया। देखिए दो ऑप्शन दिया, जी जे सेम दिया है, ओके। अगर एक ही रहता तो हो गया काम, आगे करने की जरूरत नहीं। फिर जे के बाद प्लस थ्री कर देंगे, जे के बाद के एल एम, जे के बाद M plus three M plus three, okay. और फिर एल के बाद, एल के बाद, एल के बाद प्लस फोर कर देंगे, एल के बाद M N O P, P हो गया, कोई दिक्कत नहीं, कोई समस्या नहीं। चलिए तो जी के एफ के बाद आगे बढ़े हैं तो एक आ गया जी, एच के बाद दो और आगे बढ़े हैं तो जे आ गया, जे के बाद आगे बढ़े हैं तीन बढ़े हैं तो एम आ गया है, एल के बाद पी आ गया है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं, कोई दिक्कत नहीं। ये देखिए डी आंसर हो जाएगा, यहाँ पर डी आंसर हो जाएगा, ओके।
चलिए अगला देखते हैं क्वेश्चन। निम्नलिखित में से कितने ऐसे चार हैं जिनके पहले सात है लेकिन बाद में तीन है? कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में। बस क्या करना, ध्यान से देखना है, ध्यान से देखना है, आपके तर्क को देखना है, आपको देखना है कि मतलब कितना तेज आप दिमाग लगाते हैं, इसीलिए तो ये सी सेट रखा गया है। निम्नलिखित में से कितने ऐसे चार हैं जिनके पहले सात है लेकिन बाद में तीन नहीं है? कितने ऐसे चार हैं जिनके पहले सात है और बाद में तीन नहीं है? कितने ऐसे चार हैं जिनके पहले सात है, पहले सात, चार देखिए कहाँ कहाँ पर है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर चार है, यहाँ पर चार है और यहाँ पर चार है और यहाँ पर चार है। चार जगह चार है ना, और तो नहीं है ना, और नहीं है कहीं। ओके, तो कितने ऐसे चार हैं जिनके पहले सात है लेकिन बाद में तीन नहीं? पहले सात है लेकिन बाद में तीन नहीं है, तो पहला एक हो गया, बाद में तीन नहीं है, पहले सात है बाद में तीन नहीं है। यहाँ पर पहले सात है और यहाँ बाद में तीन नहीं है। ओके, यहाँ पर पहले सात है और बाद में तीन नहीं है, है ना, और यहाँ पर बाद में सात है और पहले सात है बाद में तीन है, तो ये नहीं हट जाएगा। <clears throat> यहाँ बाद में सात है, मतलब पहले सात है बाद में तीन नहीं है, तो कितने ऐसे चार हैं जिनके पहले सात है लेकिन बाद में तीन नहीं है? तो एक दो तीन चार, आंसर चार। कितने ऐसे सात हैं जिनके पहले सात है बाद में तीन नहीं है? यहाँ पर देखिए बाद में तीन था तो ये हट गया। ओके, तो ये चार हो गया। अब इसमें भी क्या समस्या है, इसको भी लगाने में कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए आपको। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अब देखिए ये वाला क्वेश्चन हमने बताया था दिशा परीक्षण वाला। हमने दिशा में आपको बताया कि सब जब भी पेज वगैरह पर कहीं पर लिखते हैं तो ऊपर यहाँ पर उत्तर होता है, नीचे यहाँ पर दक्षिण होता है, यहाँ पर पूरब होता है और यहाँ पर देखिए पश्चिम होता है, यहाँ पर पश्चिम होता है। Okay, east west north south, यहाँ पर उत्तर, यहाँ पर दक्षिण, यहाँ पर पूरब, यहाँ पर पश्चिम। बस ध्यान से आपको कॉपी पर लिखने की आवश्यकता है, ध्यान से पढ़ते जाइए, लिखते जाइए। रवि ने पूर्व की ओर चलना प्रारंभ किया, एक किलोमीटर चलने के उपरांत पूरब की ओर चलना प्रारंभ किया, एक किलोमीटर चला, उसके बाद एक किलोमीटर चलने के उपरांत वह दक्षिण की तरफ मुड़ जाता है, दक्षिण नीचे यानी नीचे दक्षिण की तरफ मुड़ जाता है और पाँच किलोमीटर चलता है, दक्षिण की तरफ मुड़ता है और पाँच किलोमीटर चलता है, ठीक है, पाँच किलोमीटर चलता है। पुनः वह पूर्व की तरफ मुड़ता है, पुनः वह पूर्व की तरफ मुड़ता है, पुनः वह पूर्व की तरफ मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है, यानी पूरब की तरफ मुड़ता है, दो किलोमीटर चलता है। अंतिम बार वह उत्तर की तरफ मुड़ता है, अंतिम बार वह उत्तर की तरफ मुड़ता है, उत्तर मुड़ेगा ऊपर जाएगा, उत्तर की तरफ मुड़ता है और नौ किलोमीटर चलता है। अब ये देखिए यहाँ से गया, ये नौ किलोमीटर चला, कितना, नौ किलोमीटर। क्या कहा है कि रवि पूरब की तरफ चलना प्रारंभ करता है, एक किलोमीटर चलता है, फिर दक्षिण की तरफ मुड़ता है और पाँच किलोमीटर चलता है, पाँच किलोमीटर चला और पुनः वह पूरब की तरफ जाता है, पूरब की तरफ जाता है, दो किलोमीटर चलता है, फिर उसके बाद जो है कि वह उत्तर की तरफ नौ किलोमीटर चलता है, तो यानी यहाँ पर है, चला यहाँ से था, है ना। अपने प्रारंभिक बिंदु से वह कितनी दूरी पर है, बात पूछ रहे हैं कि ये वाली दूरी कितनी है, है ना।
अब देखिए ये यहाँ से यहाँ तक आपको पता है, ये वाली ये पता है आपको पाँच, तो ये भी पाँच होगी, है ना। जब ये पाँच है और टोटल नौ है तो ये कितनी होगी, चार होगी ना। जब टोटल नौ है तो पाँच घटा देंगे तो ये चार बचेगी, चार है, ओके ठीक है। अब यहाँ पर ये देखिए दो किलोमीटर इधर था, दो इधर नीचे वाला, नीचे ये दो है तो ये ऊपर वाला भी दो होगा, है ना, दो है। अब त्रिकोणमिति में एक फार्मूला होता है, अब ये निकालने के लिए इसको बोलते हैं कर्ण स्क्वायर इक्वल टू लंब स्क्वायर आधार वगैरह वगैरह। तो अंडर रूट सीधे कर दीजिए, इसको चार का स्क्वायर अंडर रूट चार का स्क्वायर प्लस इसका दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार का स्क्वायर हो जाएगा सोलह, दो का स्क्वायर चार, दो का स्क्वायर कितना हो जाएगा, चार हो जाएगा, है ना, दो का स्क्वायर। ओके ओके, यहाँ पर देखिए वैल्यू गड़बड़ हो गई, यहाँ पर यहाँ पर दो है, हमने दो को ही मान लिया, लेकिन हमको ये पूरा मानना है ना, पूरा लेना है ये पूरा, तो दो प्लस एक तीन हो जाएगा, ये जो दो प्लस एक तीन हो जाएगा, ये हमें पता था, ये दो है नीचे वाला तो ये भी दो होगा, दो प्लस एक तीन, हमको ये पूरा मानना होगा तो ये पूरा तीन हो जाएगा, है ना। तो यहाँ पर चार का स्क्वायर हो जाएगा और तीन का स्क्वायर हो जाएगा, चार का स्क्वायर और तीन का स्क्वायर, चार का स्क्वायर यानी सोलह, तीन का स्क्वायर कितना नौ, सोलह नौ इक्वल टू सोलह नौ पच्चीस होता है, और पच्चीस को जब हम अंडर रूट में रहता है तो हम ऐसे लिख सकते हैं अंडर रूट फाइव इंटू फाइव, पाँच के गुणा पाँच में करेंगे पच्चीस हो जाएगा। जब अंडर रूट में दो बार है तो वह एक बार हो जाएगा और यही आंसर हो जाएगा, पाँच किलोमीटर आंसर हो जाएगा। फिर से देख लेते हैं कैसे किए हैं, फिर से एक बार सही से पूरा देख लेते हैं, चलिए फिर से देख लेते हैं। कह रहे हैं कि रवि ने पूर्व की ओर चलना प्रारंभ किया, एक, एक किलोमीटर चलता है। आपने ऐसे बना लीजिए, इधर उत्तर है, इधर दक्षिण है, इधर पूरब है और इधर क्या है, पश्चिम है, इधर पश्चिम है। रवि जो है, रवि पूर्व की ओर चलना प्रारंभ करता है, एक किलोमीटर चलने के उपरांत, एक किलोमीटर चलने के उपरांत वह दक्षिण की ओर मुड़ता है और पाँच किलोमीटर चलता है, पुनः वह पूर्व की तरफ मुड़ता है और दो किलोमीटर चलता है, अंतिम बार वह उत्तर की तरफ मुड़ता है और नौ किलोमीटर चलता है, कितना, नौ किलोमीटर, है ना। जब ये टोटल नौ है और ये आपको पता है कितना है, पाँच है, तो ये कितना चार हो जाएगा। पूछ क्या रहे हैं कि इसकी ये मिनिमम दूरी प्रारंभिक से ये वाली दूरी पूछ रहे हैं, तो ये देखिए ये आपको यहाँ नीचे भी पता है कि ये दो है, ये भी तब दो होगा और ये, ये, ये एक है तो ये तीन हो गया, ठीक है। अब सीधे सीधे वही यही, तो चार का स्क्वायर, चार का स्क्वायर प्लस दो और ये टोटल तीन हो गया, तो तीन का स्क्वायर, चार चौक के सोलह और तीन का नौ, सोलह नौ पच्चीस, पच्चीस को पाँच गुणे पाँच लिख सकते हैं। अंडर रूट में जब दो बार होता है तो एक बाहर हो जाता है और एक ही वही आंसर हो जाएगा पाँच, तो पाँच आंसर हो गया, कोई दिक्कत नहीं। चलिए आगे बढ़ते हैं, अगला क्वेश्चन देखते हैं। ये देखिए क्वेश्चन पूछा गया, देख के लोग डर जाएंगे, बहुत आसान क्वेश्चन है। आप थोड़ा सा दिमाग लगाए कि आखिर ये कैसे ऐसे हुआ है। कुछ लोग ऐसे ऐसे दिमाग लगाएंगे, कुछ लोग ऐसे ऐसे लगाएंगे, कुछ लोग इधर से लगा देंगे। तो जो इधर दिमाग लगाएगा, देखिए क्या है, सात दूने के चौदह प्लस चार बराबर अट्ठारह, सात दूनी चौदह प्लस चार बराबर अट्ठारह, यही है ना। अब अट्ठारह गुणे दो प्लस चार बराबर चालीस, अट्ठारह दूनी छत्तीस चार चालीस, ओके। अब यहाँ पर यहाँ पर अगला वाला जो हो जाएगा, ये वाला कैसे आ जाएगा, ये देखिए क्या होगा, ये चालीस गुणे चालीस गुणे दो प्लस चार, चालीस गुणे दो यानी अस्सी प्लस चार इक्वल टू चौरासी, आंसर आ गया यहीं, है ना। अब इसको सही करने के लिए, देखने के लिए क्या कर सकते हैं, चौरासी गुणे दो प्लस चार, चौरासी गुणे दो कितना हो जाएगा, आठ दूनी सोलह, चार दूनी आठ, one sixty eight plus four, one sixty eight यानी वन सेवेंटी टू आंसर हो जाएगा। इधर मतलब देखिए ये सही है, क्या किए हैं, कुछ नहीं किए हैं, क्या किए हैं देखिए, सात गुणे दो प्लस चार, सात दूनी चौदह प्लस चार यानी अट्ठारह, अट्ठारह गुणे दो प्लस चार, अठारह दूनी छत्तीस, चार चालीस, चालीस गुणे दो प्लस चार कर दिए हैं तो कितना हुआ, अस्सी प्लस चार चौरासी, यही आंसर है। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं। ये दिखा लिखा है कि निम्नलिखित श्रृंखला को सही विकल्प, ये पहला क्वेश्चन हो चुका है। अगला क्वेश्चन ये देखिए है कि 117 मीटर और 98 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशाओं में क्रमानुसार 35 किलोमीटर प्रति घंटा तथा 55 किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से जा रही हैं। विपरीत दिशाओं में क्रमानुसार, विपरीत दिशाओं में, विपरीत दिशाओं में 127 मीटर और 98 मीटर लंबी दो रेलगाड़ियां विपरीत दिशाओं में क्रमानुसार 35 किलोमीटर प्रति घंटा और 55 किलोमीटर प्रति घंटा 55 किलोमीटर प्रति घंटा चाल से जा रही हैं। मिलने के कितने समय बाद वे एक दूसरे को पार कर जाएंगे? विपरीत दिशा में मिलने के कितने समय बाद वे एक दूसरे को पार कर जाएंगे, है ना। अब दोनों विपरीत दिशा में एक दूसरे के विपरीत में आ रही हैं तो दोनों की चाल जुड़ जाएगी, यानी 35 प्लस 55, 35 प्लस 55 इक्वल टू कितना हो जाएगा, पचास तीस अस्सी दस नब्बे, कितना हो जाएगा, पचास तीस अस्सी दस नब्बे ना, नब्बे किलोमीटर प्रति घंटा। लेकिन यहाँ पर ये इनकी लंबाई मीटर में दी है तो हम किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए क्या करते हैं, नब्बे गुणे पाँच बटे अट्ठारह। देखिए क्या होता है, किलोमीटर प्रति घंटा को मीटर प्रति सेकंड में बदलने के लिए, मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए पाँच बटे अट्ठारह से गुणा करते हैं। लेकिन अगर यही मीटर प्रति सेकंड होता तो हम क्या करते, अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करते। याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। तो यहाँ पर अब आगे सॉल्व करते हैं, अट्ठारह पच्चीस नब्बे, अब पचास पच्चीस यानी पच्चीस मीटर प्रति सेकंड इसकी चाल हो गई, चाल पच्चीस मीटर प्रति सेकंड हो गई, चाल हमें पता चल गई। ओके, समय पूछा रहा है, एक दूसरे को पार कर जाएंगे कितने समय बाद, चाल पता चल गई। अब जब ट्रेन है, जैसे एक ट्रेन पार करेगी ऐसे दोनों पार करेंगी, तो इनकी जो ये बीच की दूरी है, मतलब जितनी लंबी ये ट्रेन होंगी, जब तक इसका पिछला सिरा इस प्रकार से ना हो जाएगा, दोनों ऐसे ना हो जाएंगी, तब तक नहीं माना जाना कि जाएगा कि ना पार की हैं।
ठीक है, सिर्फ इंजन की बात नहीं हो रही, सभी डिब्बों की भी बात हो रही, तभी ना माना जाएगा। तो यानी उनकी ये जो 127 मीटर है, 127 मीटर प्लस 98 मीटर दोनों जुड़ जाएगा, तो 127 और 98 कितना हो जाएगा, तो 8 7 15 और 9 2 11, 1 12 और 1 1 2, 225 मीटर टोटल इनकी क्या हो गई, लंबाई हो गई। यानी लंबाई हमें पता चल गई 225 मीटर, लंबाई 225 मीटर पता चल गई, चाल हमें 25, ऐसे साफ करते हैं, लंबाई 225 है, लंबाई 225 है, चाल 25 है, 25 मीटर प्रति सेकेंड है, लंबाई जो है 225 मीटर है। क्या कह रहे हैं कि समय बताओ, समय बराबर होता है, आपको याद होना चाहिए, समय बराबर दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल है ना, दूरी बटे चाल, ये फार्मूला याद होना चाहिए। यहीं से चाल बराबर निकालते हैं तो कैसे, चाल बराबर हो जाएगा दूरी बटे समय, दूरी बराबर चाल गुणे समय हो जाएगा। यहाँ पर हमको समय निकालना है तो समय बराबर दूरी कितना है 225, 225, चाल कितनी है 25, है ना, तो 25 और इससे काटेंगे तो कितना हो जाएगा, अगर ऐसे नहीं काट पा रहे हैं तो 5 से काटिए, पाँच पचे पच्चीस, पाँच चौक के बीस, और यहाँ पर बचा है पाँच चौक के बीस हो गया, पच्चीस बचा, पचास पच्चीस, और पाँच वटे चालीस, पाँच नौ पैंतालीस, यानी कितना आ गया, नौ सेकेंड आ गया, है ना, नौ ही आया ना, नौ सेकेंड हो गया। फिर से देख लें, फिर से देख लेते हैं, विपरीत दिशा में दोनों आ रहे हैं तो उनकी चाल जुड़ जाएगी, यानी पचपन प्लस पैंतीस बराबर हो जाएगा आपका नब्बे। नब्बे कितना है, किलोमीटर प्रति घंटा है, लेकिन इनकी दूरियां जो है मीटर में दी हुई हैं तो हम इसको मीटर में बदल लेते हैं, आंसर सेकंड में आया है, मीटर प्रति सेकंड में बदल लेते हैं तो नब्बे गुणे पाँच बटे अट्ठारह किए हैं, मीटर प्रति सेकंड बदलने के लिए अट्ठारह पच्चीस नब्बे, पाँच पच्चीस पच्चीस मीटर प्रति सेकंड, हमने निकाल लिया चाल, हमने निकाल लिया चाल। ओके, हमको दूरी 127 और अट्ठानवे दी है तो दूरी हम दोनों को जोड़ देंगे, दोनों रेलगाड़ियों की लंबाई यानी 127 प्लस अट्ठानवे, आठ सात पंद्रह और नौ दो ग्यारह, एक बारह और एक एक दो, दो सौ पच्चीस मीटर हो गया। हमको समय निकालना है, समय बराबर क्या होता है, दूरी बटे चाल, दूरी बटे चाल, दूरी कितनी है 225 है, चाल कितनी है 25 है। ओके, तो हमने कैसे काटा है, 225 बटे पच्चीस है, पाँच पचे पच्चीस, पाँच चौके बीस और पचास पच्चीस और पाँच नवा पैंतालीस, यानी नौ सेकेंड हमारा आंसर आ गया। कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ओके, चलिए अगला क्वेश्चन, ये रहा क्वेश्चन। देखिए ये कुछ भी नहीं है इस क्वेश्चन में, बस सीधे क्या करना है, जहाँ पर जो कह रहा वही कर दो। लेकिन एक फार्मूला हो जाता है बॉडमास उसको बोलते हैं, ऐसे याद रख लीजिए, भाग जोग, भाग जोग, हिंदी में भाग जोग, भाग गुणा जोड़ घटाना। सबसे पहले भाग करते हैं, फिर गुणा करते हैं, फिर जोड़ करते हैं, फिर घटाते हैं। याद रखिएगा, भाग गुणा जोड़ घटाना करते हैं, भाग जोग याद रखिएगा, सबसे पहले भाग करते हैं, गुणा करते हैं, जोड़ करते हैं, घटाना, और इसी का खेल है। क्या कह रहे हैं, प्लस का अर्थ ये है भाग वाला, डिवाइड वाला। प्लस का अर्थ यानी कह रहे हैं कि प्लस बराबर हम बता रहे हैं कि अब ये माना जाएगा इस क्वेश्चन में, और माइनस बराबर कह रहे हैं कि निगेटिव जहाँ है उसको गुणा मानेंगे हम, और यहाँ पर ये जो है उसकी जगह प्लस कह रहे हैं कि गुणा बराबर प्लस, और भाग जहाँ पर वहाँ पर माइनस, भाग जहाँ पर वहाँ पर वो माइनस मान रहे हैं। ओके, ठीक है, भाग भाग जहाँ पर वो माइनस मान रहे हैं, भाग का मतलब माइनस हो गया। ओके, ठीक है, तो यहाँ पर देखिए क्या लिखा है, छः भागे दस माइनस फोर इंटू ट्वेल्व, ये लिखे हैं, इसका आंसर निकालना है। अब कह रहे हैं कि भाग जहाँ पर वहाँ पर क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। भाग की जगह क्या करेंगे, माइनस कर देंगे। भाग की जगह अब हम माइनस कर दें यहाँ पर, एक सेकेंड। ओके, अब हम इसी को रख देते हैं, भाग की जगह हम माइनस रख दें, सिक्स माइनस टेन, और माइनस की जगह हम इंटू कर दें, इंटू फोर, यहाँ इंटू जहाँ है गुणा जहाँ वहाँ पर प्लस कर दें। ओके, अब क्या करते हैं, हमने यहाँ पर देखा, आपने देखा कि भाग जोग है, पहले भाग करते हैं और यहाँ पर इंटू की मल्टीप्लाई की जगह क्या प्लस है, मल्टीप्लाई की जगह प्लस तो नहीं है यहाँ पर। हाँ, यहाँ पर हमने ये वैल्यू छोड़ दी थी, प्लस सिक्स हमने छोड़ दिया था, यहाँ आगे प्लस सिक्स भी था ना, ये प्लस सिक्स है, ये प्लस सिक्स है, तो प्लस की जगह क्या हो जाएगा, प्लस की जगह भाग हो जाएगा, ये प्लस की जगह भाग हो जाएगा, है ना, तो भागे सिक्स हो जाएगा। ओके, कोई दिक्कत यहाँ पर नहीं होनी चाहिए आपको। देखिए ये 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 तो पूरा क्वेश्चन है। अब कह रहे हैं कि इसकी इसकी जगह ये रख, वैल्यू रख दें, यानी यहाँ पर भाग जहाँ था, भाग जहाँ था वहाँ हमने माइनस रख दिया, जहाँ पर माइनस था माइनस की जगह मल्टीप्लाई ये वाला कर दिए, और जहाँ पर माइनस था माइनस की जगह गुणा हो गया, और गुणा की जगह गुणा की जगह प्लस हो गया, और जहाँ पर प्लस था वहाँ पर क्या हो गया, प्लस की जगह भाग हो गई। ओके, ठीक है, अब देखिए हमने रख दिया। अब क्या करते हैं, अब ये फार्मूला लग जाएगा, भाग जोग, सबसे पहले भाग देते हैं, फिर उसके बाद गुणा करते हैं, फिर जोड़ते हैं, फिर उसके बाद घटा देते हैं। तो सबसे पहले भाग करिए, भाग वाला कहाँ है, हाँ, तो भाग करेंगे छः, बारह में छः से भाग देंगे तो क्या हो जाएगा, छः दूनी बारह, दो। अब लिख लीजिए प्लस चार गुणे दस माइनस छः, ऐसे आराम से करिएगा एकदम, है ना। अब भाग हो गई, अब गुणा कहाँ पे है, छः माइनस दस चौके चालीस प्लस दो हो गया। अब फिर क्या करते हैं, जोड़ देते हैं, भाग गुणा फिर जोड़ देंगे। अब जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, चालीस में दो को जोड़ देंगे तो छः माइनस चालीस में दो को जोड़ देंगे तो बयालीस हो जाएगा। ओके, और बयालीस में से अब क्या करेंगे, अब घटाने वाली बात हो गई, तो बयालीस में से छः घटेगा तो बड़े वाले का चिन्ह लगेगा और घट जाएगा। बयालीस में से छः घटेगा तो कितना हो जाएगा, बयालीस में से छः घटेगा तो बत्तीस हो जाएगा। वैल्यू अगर चेंज आ रही है तो एक, एक बार देख लीजिएगा, वैल्यू यहाँ पर गलत नहीं होनी चाहिए, तो बत्तीस आंसर आ जाएगा, तो यही बत्तीस इसका आंसर हो जाएगा। बत्तीस तो नहीं हो रहा, बयालीस में से छः जाएगा तो बत्तीस कहाँ से होगा। ये यहाँ पर कोई दिक्कत हुई है, एक बार फिर से देख लेते हैं हम लोग, फिर से शुरू कर देते हैं इसको। प्लस का अर्थ भाग है, यहाँ पर प्लस का अर्थ भाग, देख लेते हैं फिर से इसको। प्लस का अर्थ है भाग, प्लस बराबर भागे है, माइनस का अर्थ है गुणा, माइनस का अर्थ है गुणा, और गुणा का अर्थ है प्लस, गुणा का अर्थ है प्लस, और और भाग का अर्थ है ये माइनस, भाग वाला जो है वो माइनस हो गया, ठीक है। अब वैसे ही रख लेंगे। लिखा क्या है, छः भागे दस माइनस चार गुणे बारह प्लस छः, है ना। अब इसकी वैल्यू, अब यहाँ आगे बढ़ते हैं, भाग की जगह हम लोग क्या रखेंगे, माइनस, यानी सिक्स माइनस टेन, और माइनस की जगह हम लोग क्या करेंगे, प्लस, प्लस चार, और गुणा की जगह हम लोग क्या करेंगे, प्लस कर देंगे, प्लस बारह, और यहाँ पर प्लस की जगह हम लोग क्या कर देंगे, भाग कर देंगे। ओके, अब सबसे पहले हम लोग भाग देंगे, तो छः में दो से भाग गई तो दो बचा, तो यहाँ प्लस है और यहाँ पर चार है, यहाँ पर गुणा हो जाएगा, यहाँ पर माइनस की जगह क्या, माइनस की जगह गुणा है, यहाँ पर गुणा है, माइनस की जगह यहाँ पर गुणा है, हमने प्लस लिख दिया, और यहाँ पर दस, यहाँ पर गुणा दस और माइनस छः। ओके, हमने बताया भाग जोग करते हैं, सबसे पहले भाग हो गई, अब गुणा करेंगे तो छः माइनस यहाँ पर गुणा होगा दस चौके चालीस प्लस दो। ओके, भाग और गुणा हो गया। अब भाग जोग हमने बताया ना, भाग जोग, सबसे पहले भाग गुणा फिर जोड़ फिर घटाना। ओके, तो गुणा हो गया, अब हम जोड़ेंगे, जोड़ेंगे इसको छः और ये, ये प्लस है और ये प्लस, छः दो आठ हो जाएगा, आठ माइनस चालीस, अब घटाएंगे चालीस में से, चालीस में से जब माइनस चालीस है, माइनस चालीस है, प्लस आठ है, आठ है, यहाँ पर देखिए ये माइनस चालीस है और प्लस आठ, मान लीजिए ऐसे कर लीजिए कि आपके पास, आपका किसी के यहाँ उधार है चालीस रुपये, आपने आठ रुपये दे दिया तब भी तो आपको माइनस है बचेगा, यानी चालीस में से आठ ये घट जाएगा, घट जाएगा, लेकिन माइनस वाला ये माइनस लग जाएगा, माइनस बत्तीस आंसर आएगा, बत्तीस नहीं आएगा, माइनस बत्तीस आंसर आएगा। ओके, कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। देख लिया हम लोगों ने, भाग जोग याद रखिएगा, इस प्रकार से ये होता है क्वेश्चन। ओके, एक क्वेश्चन और यहाँ पर बचा है, लिखा गया कि y बटे x equal to two minus x बटे y है, तो इसका मान क्या होगा, इसका मान आगे वाले का मान क्या होगा। इसमें देखिए हम इसको पहले वाले को सॉल्व करेंगे, अपने आप वैल्यू आ जाएगी। इसको अब देखिए, इसको सॉल्व करिए, इसकी वैल्यू पूछ रहे हैं। अब देखिए क्या होगा, y बटे x और ये माइनस में तो इधर लेके आते हैं प्लस x बटे y बराबर दो। ओके, अब यहाँ पर x बटे y मतलब ये इधर ऐसे गुणा करेंगे हम लोग और इसका एलसीएम लेंगे, एक्स वाई का एलसीएम एक्स वाई, ये y square plus x square बराबर कितना है, बराबर ये दो हो गया। ओके, अब देखिए y square plus x square बराबर इधर एक गुणा में है, इधर बटे में है, इधर जाकर गुणा हो जाएगा, टू एक्स वाई हो गया। ओके, अब x square plus y square minus two x y बराबर जीरो हो गया, हो गया, ये माइनस, ये इधर प्लस में इधर माइनस आ जाएगा। तो आपने देखा होगा ए माइनस बी का होल स्क्वायर जब होता है तो क्या फार्मूला होता है, A square plus B square minus two A B, वही है ना, वही एक्स की जगह ए बी लग गया तो यानी यह भी हो गया ए माइनस, यानी एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर हो गया बराबर जीरो। अब जीरो का दोनों साइड स्क्वायर करेंगे तो क्या होगा, एक्स X minus y equal to zero, इसका मतलब x बराबर वाई, x बराबर वाई आ गया, यानी x की वैल्यू y है। कुछ नहीं किए हैं हमने, इसको इधर इधर कर दिया तो ये प्लस हो गया, तो ये y बटे x प्लस x बटे y बराबर दो, और फिर हमने इसका एलसीएम ले लिया नीचे वाले का, फिर इधर मल्टीप्लाई हो गया, तिरक गुणा हो गया, x square plus y square बटे एक्स वाई, वही y square plus x y या इधर उधर करिए बराबर दो है। और इधर देखें तो दो का इधर बटे में इधर गुणा में हो जाएगा, y square plus x square equal to two x y, यानी x square plus y square minus two x y. और ये फार्मूला है होता है, ये फार्मूला होता है a square minus b square minus two a b, a minus b का होल स्क्वायर, तो उसी प्रकार से एक्स माइनस वाई का होल स्क्वायर। अब स्क्वायर है, इधर भी स्क्वायर कर देंगे, जीरो का स्क्वायर जीरो ही होगा, x minus y equal to हो जाएगा जीरो, तो एक्स बराबर वाई हो जाएगा। ओके, हमें पता चल गया यहाँ से कि एक्स बराबर वाई है। अब हम एक्स की वैल्यू रख देते हैं, एक्स की वैल्यू हम रख देते हैं, एक्स की वैल्यू अगर हम रख देते हैं तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर हो जाएगा, प्लस यहाँ पर एक्स की वैल्यू रखेंगे, एक्स बराबर वाई है, वाई रख दिए, वाई प्लस यहाँ ये आप एक्स बराबर वाई हो जाएगा तो वाई और वाई स्क्वायर ऑलरेडी है तो वाई की पावर थ्री हो जाएगी, अपान यहाँ पर भी वाई वाई हो जाएगा, वाई की पावर थ्री प्लस वाई की पावर थ्री, यही हो गया ना, वाई स्क्वायर प्लस एक्स की पावर थ्री प्लस ओके। यहाँ पर देखिए क्वेश्चन एक गलत है, यहाँ पर गलत है क्वेश्चन, यहाँ पर देखिए वैल्यू एक्स पावर थ्री होगा, ये पहले से ही एक्स की पावर थ्री होगा, यहाँ पर एक्स की पावर थ्री यहाँ पर मिसप्रिंट है, एक्स पावर थ्री होगा तभी इसका आंसर आएगा, नहीं तो एक्स में वैल्यू इसकी आएगी, एक्स में इसकी वैल्यू आएगी और कोई ऑप्शन उस प्रकार से नहीं है, यहाँ पर ऑप्शन मिसप्रिंट है। एक्स बराबर हमने निकाल लिया, यहाँ से y है, अब हम वैल्यू रखेंगे, x बराबर y रखेंगे तो ये y की पावर थ्री हो जाएगा प्लस x ऑलरेडी y रखेंगे, y की पावर पहले से दो है और मल्टीप्लाई हो जाएगा यानी y की पावर थ्री हो जाएगा, और यहाँ पर x की पावर थ्री है यानी x बराबर y है तो y की पावर थ्री प्लस y की पावर थ्री। ओके, ये हो गया y, y की पावर थ्री, y की पावर थ्री, y की पावर थ्री, नीचे भी y की पावर थ्री यानी टू वाई की पावर थ्री हो गया, टू वाई की पावर थ्री, दोनों एक दूसरे से कट जाएंगे, एक आंसर आ जाएगा। ओके, यहाँ पर मिसप्रिंट है, नहीं तो इसका आंसर ही नहीं आएगा। यहाँ पर मिसप्रिंट अगर एक्स स्क्वायर के हिसाब से वैल्यू निकालने लगेंगे तो आंसर नहीं आएगा। ओके, तो कोई समस्या अब नहीं होनी चाहिए आपको। तो ये भी, ये भी क्वेश्चन हो गया, कुछ भी नहीं किया गया। यहाँ से हम लोगों ने यहाँ से एक्स की वैल्यू निकाली है वाई और उसी वैल्यू के इसमें रख दी है, सीधे सॉल्व हो गया। यहाँ पर एक्स पावर थ्री होगा। इसी प्रकार से क्वेश्चन आपके पूछे जाते हैं और अगला, अगले लेक्चर में हम लोग 2019 का क्वेश्चन देख लेंगे। यहाँ पर कुछ क्वेश्चन हमने उठाया था और आपको संभवतः अच्छा ही लगा होगा। पिछले वाले क्वेश्चन तो आप लोग जाकर देख लीजिए, बेहतर तरीके से पढ़ लीजिए उसको। मिलते हैं आपसे अगले लेक्चर में। बहुत बहुत धन्यवाद।